जैसलमेर भारत के राजस्थान प्रांत का एक शहर है। भारत के सुदूर पश्चिम में स्थित थार के मरुस्थल में जैसलमेर की स्थापना भारतीय इतिहास के मध्यकाल के प्रारंभ में 1178 ई के लगभग यदुवंशी राजपूत भाटी के वंशज रावल जैसल द्वारा की गई थी। जैसलमेर शहर चारों तरफ से बंजर रेत और शुष्क थार रेगिस्तान से घिरा हुआ है, जो दूर से पीले रंग में चमकता है, क्योंकि यहाँ के किले हवेलियाँ मंदिरों में पीले बलुआ पत्थर का बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया गया है। बड़ी बड़ी मूंछों और रंग बिरंगी पगड़ी पहने पुरुष, सितारे और शीशे लगे लहंगे पहने हुए महिलाएं, पीले बलुआ पत्थर से बने जाली और झरोखे की वास्तुकला, चमड़े की जूतियों की असंख्य दुकानें, ब्लॉक से छपाई किए हुए स्कार्फ और छोटी वस्तुओं पर कलाकारी, ये सब चीजें पर्यटक को अपने आप में डुबाकर पुराने समय में ले जाती है। आज हम आपको इस लेख में जैसलमेर के कुछ खूबसूरत जगहों के बारे में बताने वाले हैं, जहां आपको अपने परिवार वालों के साथ एक बार जरूर जाना चाहिए। पटवों की हवेली जैसलमेर। एक परिसर में पांच छोटी हवेलियों का एक शानदार समूह पटवों की हवेली जैसलमेर में घूमने के स्थानों की सूची में सबसे ऊपर आती है। खिड़कियों और बालकनियों पर जटिल नक्काशी और उत्तम वॉल पेंटिंग और शीशे का काम हवेलियों की भव्यता को बढ़ाते हैं। इस विशाल हवेली में हवादार आंगन और साठ बालकनी है, जिनमें से प्रत्येक में विशिष्ट नक्काशी है जो इसके आकर्षण को बढ़ाती है। हवेली के संग्रहालय में आपको पटवा परिवार से संबंधित पत्थर के काम और कलाकृतियों का दुर्लभ संग्रह भी मिलेगा। पटवों की हवेली आने का सबसे अच्छा समय सितंबर से फरवरी के बीच है। बड़ा बाग जैसलमेर। शाही परिवारों के मकबरों की एक श्रृंखला के साथ एक उद्यान परिसर बड़ा बाग राजस्थान के अतीत से संबंधित एक महत्वपूर्ण स्थान है। यह एक छोटी सी पहाड़ी पर स्थित है, जिसमें पहाड़ी के तल पर मकबरे या कब्रगाह के प्रवेश द्वार है। बगीचे में कई भूरे रंग की छतरियां हैं, जो कि गुंबद चौकोर, गोलाकार या पिरामिड के आकार बनी हुई है। आप यहाँ बगीचे में टहल सकते हैं और पक्षियों को देखकर इस जगह का लुत्फ उठा सकते हैं। बड़ा बाग देखने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से फरवरी के बीच है। जैसलमेर का किला जैसलमेर। थार रेगिस्तान की सुनहरी रेत पर स्थित और एक विशाल रेत के महल जैसा दिखने वाला जैसलमेर किला राजस्थानी वास्तुकला का प्रतीक है। भारत के इस सबसे बड़े जीवित किले में लगभग पाँच हजार लोग रहते हैं और यह यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल भी है।
इस पीले बलुआ पत्थर के किले में विभिन्न द्वारों गणेश पोल, सूरज पोल, भूत पोल और हवा पोल से प्रवेश किया जा सकता है। आखिर में आप बड़े प्रांगण में जाएंगे जिसे दशहरा चौक कहा जाता है। किले के अंदर लक्ष्मीनाथ मंदिर, जैन मंदिर, कैनन पॉइंट, पांच स्तरीय मूर्तिकला महरवाल पैलेस और किला संग्रहालय जैसे कुछ प्रमुख आकर्षण हैं। इस किले में घूमने का सबसे अच्छा समय नवंबर से मार्च तक है। गड़ीसर झील, जैसलमेर। शहर के बाहरी इलाके में स्थित खूबसूरत गड़ीसर झील शांति चाहने वालों के लिए एकदम परफेक्ट लोकेशन है। इसका इतिहास चौदहवीं शताब्दी का है, जब यह पूरे शहर के लिए पानी का एक प्रमुख स्रोत था। अब गड़ीसर झील एक लोकप्रिय पर्यटक आकर्षण है, जहां आप बोटिंग का मजा ले सकते हैं और निकटवर्ती जैसलमेर किले और इसके किनारे पर मौजूद मंदिरों के सुंदर दृश्यों का आनंद ले सकते हैं। यदि आप सर्दियों में यहाँ घूमने आ रहे हैं तो आपको यहाँ कई प्रवासी पक्षियों का भी जमावड़ा दिखाई दे सकता है। यहाँ आने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से मार्च के बीच है। व्यास छतरी, जैसलमेर। बड़ा बाग के अंदर स्थित व्यास छतरी जैसलमेर के सबसे लोकप्रिय पर्यटन स्थलों में से एक है। सुरुचिपूर्ण राजस्थानी वास्तुकला और जटिल नक्काशी के साथ सुनहरे रंग के बलुआ पत्थर की छतरियों की एक सरणी के साथ ये संरचनाएं देखने लायक है। छतरियों की वास्तुकला को निहारने के अलावा आप एक तरफ जैसलमेर किले और दूसरी तरफ रेत के टीलों के सुंदर दृश्यों का आनंद ले सकते हैं। व्यास छतरी देखने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से मार्च तक है। Sam sand dunes, Jaisalmer. देश के सबसे प्रामाणिक रेगिस्तानी स्थलों में से एक सैम सैंड ड्यून्स सूर्योदय और सूर्यास्त के मंत्रमुग्ध कर देने वाले दृश्य प्रस्तुत करता है। आप यहाँ रेगिस्तान सफारी पर भी जा सकते हैं या ऊंट की सवारी का आनंद ले सकते हैं। थार रेगिस्तान के केंद्र में कई कैंपिंग पॉइंट भी हैं। लोक नृत्य, रात में संगीत, प्रामाणिक राजस्थानी व्यंजन और राजस्थान की संस्कृति और विरासत को प्रदर्शित करने वाली अन्य दिलचस्प गतिविधियां सैम सैंड ड्यून्स में देखी जा सकती हैं। खाबा किला, जैसलमेर। खाबा किला कुलधरा गांव के पास जैसलमेर में एक और असामान्य और अद्भुत संरचना है। किले और गांव में पालीवाल ब्राह्मण रहते थे, जिन्होंने एक रात अज्ञात कारणों से इसे छोड़ दिया था।
अब यह एक लोकप्रिय पर्यटक आकर्षण बन चुका है। इस किले से आप गांव के सुंदर मनोरम दृश्य देख सकते हैं, साथ ही कई खूबसूरत फोटोज भी खींच सकते हैं। किले का आकर्षण और सदियों पुरानी कलाकृतियों वाला एक संग्रहालय कई इतिहास प्रेमियों को भी आकर्षित करता है। एक परिसर में पांच छोटी हवेलियों का एक शानदार समूह पटवों की हवेली जैसलमेर में घूमने के स्थानों की सूची में सबसे ऊपर आती है। खिड़कियों और बालकनियों पर जटिल नक्काशी और उत्तम वॉल पेंटिंग और शीशे का काम हवेलियों की भव्यता को बढ़ाते हैं। इस विशाल हवेली में हवादार आंगन और साठ बालकनी है, जिनमें से प्रत्येक में विशिष्ट नक्काशी है जो इसके आकर्षण को बढ़ाती है। हवेली के संग्रहालय में आपको पटवा परिवार से संबंधित पत्थर के काम और कलाकृतियों का दुर्लभ संग्रह भी मिलेगा। पटवों की हवेली आने का सबसे अच्छा समय सितंबर से फरवरी के बीच है। बड़ा बाग, जैसलमेर। शाही परिवारों के मकबरों की एक श्रृंखला के साथ एक उद्यान परिसर बड़ा बाग राजस्थान के अतीत से संबंधित एक महत्वपूर्ण स्थान है। यह एक छोटी सी पहाड़ी पर स्थित है, जिसमें पहाड़ी के तल पर मकबरे या कब्रगाह के प्रवेश द्वार हैं। बगीचे में कई भूरे रंग की छतरियां हैं, जो कि गुंबद चौकोर, गोलाकार या पिरामिड के आकार बनी हुई है। आप यहाँ बगीचे में टहल सकते हैं और पक्षियों को देखकर इस जगह का लुत्फ उठा सकते हैं। बड़ा बाग देखने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से फरवरी के बीच है। जैसलमेर का किला, जैसलमेर। थार रेगिस्तान की सुनहरी रेत पर स्थित और एक विशाल रेत के महल जैसा दिखने वाला जैसलमेर किला राजस्थानी वास्तुकला का प्रतीक है। भारत के इस सबसे बड़े जीवित किले में लगभग पाँच हजार लोग रहते हैं और यह यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल भी है। इस पीले बलुआ पत्थर के किले में विभिन्न द्वारों गणेश पोल, सूरज पोल, भूत पोल और हवा पोल से प्रवेश किया जा सकता है। आखिर में आप बड़े प्रांगण में जाएंगे जिसे दशहरा चौक कहा जाता है। किले के अंदर लक्ष्मीनाथ मंदिर, जैन मंदिर, कैनन पॉइंट, पांच स्तरीय मूर्तिकला महरवाल पैलेस और किला संग्रहालय जैसे कुछ प्रमुख आकर्षण हैं। इस किले में घूमने का सबसे अच्छा समय नवंबर से मार्च तक है। गड़ीसर झील, जैसलमेर।
शहर के बाहरी इलाके में स्थित खूबसूरत गडीसर झील शांति चाहने वालों के लिए एकदम परफेक्ट लोकेशन है। इसका इतिहास चौदहवीं शताब्दी का है, जब यह पूरे शहर के लिए पानी का एक प्रमुख स्रोत था। अब गडीसर झील एक लोकप्रिय पर्यटक आकर्षण है, जहां आप बोटिंग का मजा ले सकते हैं और निकटवर्ती जैसलमेर किले और इसके किनारे पर मौजूद मंदिरों के सुंदर दृश्यों का आनंद ले सकते हैं। यदि आप सर्दियों में यहाँ घूमने आ रहे हैं तो आपको यहाँ कई प्रवासी पक्षियों का भी जमावड़ा दिखाई दे सकता है। यहाँ आने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से मार्च के बीच है। व्यास छतरी, जैसलमेर। बड़ा बाग के अंदर स्थित व्यास छतरी जैसलमेर के सबसे लोकप्रिय पर्यटन स्थलों में से एक है। सुरुचिपूर्ण राजस्थानी वास्तुकला और जटिल नक्काशी के साथ सुनहरे रंग के बलुआ पत्थर की छतरियों की एक सरणी के साथ ये संरचनाएं देखने लायक है। छतरियों की वास्तुकला को निहारने के अलावा आप एक तरफ जैसलमेर किले और दूसरी तरफ रेत के टीलों के सुंदर दृश्यों का आनंद ले सकते हैं। व्यास छतरी देखने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से मार्च तक है। Sam sand dunes, Jaisalmer. देश के सबसे प्रामाणिक रेगिस्तानी स्थलों में से एक सैम सैंड ड्यून्स सूर्योदय और सूर्यास्त के मंत्रमुग्ध कर देने वाले दृश्य प्रस्तुत करता है। आप यहाँ रेगिस्तान सफारी पर भी जा सकते हैं या ऊंट की सवारी का आनंद ले सकते हैं। थार रेगिस्तान के केंद्र में कई कैंपिंग पॉइंट भी हैं। लोक नृत्य, रात में संगीत, प्रामाणिक राजस्थानी व्यंजन और राजस्थान की संस्कृति और विरासत को प्रदर्शित करने वाली अन्य दिलचस्प गतिविधियां सैम सैंड ड्यून्स में देखी जा सकती हैं। खाबा किला, जैसलमेर। खाबा किला कुलधरा गांव के पास जैसलमेर में एक और असामान्य और अद्भुत संरचना है। किले और गांव में पालीवाल ब्राह्मण रहते थे, जिन्होंने एक रात अज्ञात कारणों से इसे छोड़ दिया था। अब यह एक लोकप्रिय पर्यटक आकर्षण बन चुका है। इस किले से आप गांव के सुंदर मनोरम दृश्य देख सकते हैं, साथ ही कई खूबसूरत फोटोज भी खींच सकते हैं। किले का आकर्षण और सदियों पुरानी कलाकृतियों वाला एक संग्रहालय कई इतिहास प्रेमियों को भी आकर्षित करता है।